हेलो फ्रेंड्स, आज हम IOCL that is IOL chemical and pharma limited के शेयर को एनालाइज करेंगे कि हमें इसमें लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। फ्रेंड्स, सबसे पहले कंपनी के बारे में देख लेते हैं, कंपनी क्या काम करती है। फ्रेंड, कंपनी फार्मा सेक्टर में काम करती है। फार्मा सेक्टर में फ्रेंड ये क्या करते हैं, इनका मेनली जो दवाइयाँ बनाने के लिए एपीआई यूज कर होता है वो फार्मा कंपनी को सप्लाई करते हैं और स्पेशल केमिकल सेक्टर में भी काम करते हैं। इनका friend business domestic as well as international market में भी है। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड अभी देखते हैं कंपनी का मार्केट कैप। फ्रेंड, कंपनी का मार्केट कैप है तीन हज़ार दो सौ तैंतालीस करोड़ का। करंट प्राइस है five fifty two, fifty two week high है eight ninety nine, fifty two week low है वन एटी फोर। स्टॉक का पी है seven point zero six, book value है one eighty six, dividend yield zero point seven two percent, R O C है sixty eight point nine percent, R O E है fifty six point nine percent और फेस वैल्यू दस रुपये। तो चलिए फ्रेंड अभी देखते हैं कंपनी का लॉन्ग टर्म का चार्ट, इसने कैसे रिटर्न दिया अपने शेयर होल्डर को। फ्रेंड यदि इसके लॉन्ग टर्म का चार्ट देखें तो अभी तक तो पूरा इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही है। फ्रेंड यदि मैं इसके रिटर्न्स की बात करूं तो एक अप्रैल 2005 को इसके, इसके शेयर का प्राइस था ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव रुपये, इक्कीस रुपये पचास पैसे, और अभी है पाँच सौ बावन रुपये। तो फ्रेंड इसने अपने शेयर होल्डर का रुपया पिछले पंद्रह सालों में अराउंड ट्वेंटी फाइव टाइम्स कर दिया है। तो फ्रेंड रिटर्न्स की वाइज देखें तो काफ़ी अच्छे रिटर्न है फ्रेंड। इक्कीस यदि आपने एक लाख रुपया लगाया होगा दो हज़ार पाँच में तो अभी उसकी वैल्यू पच्चीस लाख हो गई होगी। और फ्रेंड यदि मैं इसके वैसे ऑब्जर्व करूं तो फ्रेंड जहां पे आके इसको काफ़ी तेज़ी आई है, अभी जब कोविड चल रहा था ना तब इसके शेयर में काफ़ी ज़्यादा तेज़ी आई है। पहले तो यह ठीक ठाक परफॉर्मेंस थी, पर कोविड आने के बाद इसकी डिमांड, इसकी फार्मा दवाइयों की डिमांड काफ़ी बढ़ गई, इसकी वजह से इसकी का इस शेयर में काफ़ी तेज़ी आ गई। फ्रेंड अभी देख लेते हैं पी रेशो का चार्ट। फ्रेंड यदि मैं इसकी पी रेशो का चार्ट देखूँ तो जो मैक्सिमम पी रही है इसकी वो फोर्टी के अराउंड रही है और अभी रही है जो सेवन पॉइंट जीरो के अराउंड ही है ओनली। तो काफ़ी अच्छी वैल्यूएशन पे मिल रहा है फ्रेंड। पी का क्या मीनिंग होता है friend? Price to earning ratio, value for money. कि अभी पी सेवन है, इसका मतलब क्या है कि हम सात रुपये दे रहे हैं एक रुपया कमाने के लिए एक साल में। तो काफ़ी अच्छी वैल्यूएशन पे मिल रहा है। कई कंपनियों की पी तो fifty fifty, one fifty, two hundred के आसपास भी होती है इसकी। तो देखिए फ्रेंड पी सेवन है, यदि मैं बात करूँ इसका अर्निंग पर शेयर यदि कांस्टेंट रहे तो यह हमारा रुपया दो सालों सॉरी सात सालों में डबल कर देगा। एफडी में अभी हमारा रुपया अराउंड दस सालों में डबल होने लगा है, तो ये एफडी से भी जल्दी हमारा रुपया डबल कर देगा यदि अर्निंग पर शेयर कांस्टेंट रहा। यदि बढ़ गया तो जल्दी डबल कर देगा और यदि कम हो गया तो ज़्यादा टाइम भी लगेगा। और फ्रेंड यदि ये मैं बात कर रहा हूँ कमा के डबल करने की, ऐसा नहीं है कि कंपनी के शेयर का प्राइस इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ऑर्डर में बात कर रहा हूँ मैं, कमा के वो जो कमा रहा है अर्निंग पर शेयर, ठीक है फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड, कंपनी के कुछ पिछले सालों का डाटा देखते हैं। देखिए फ्रेंड, सेल देखते हैं कंपनी की सबसे पहले। 2009 में थी 301 करोड़, 10 में तीन सौ सैंतालीस करोड़, 11 में तीन सौ सतासी करोड़, 12 में चार सौ इकहत्तर करोड़, 13 में चार सौ बयासी करोड़, 14 में पाँच सौ चौंसठ करोड़, 15 में थ्री एटी फाइव करोड़, 16 में फाइव एटी करोड़, 17 में सात सौ ग्यारह करोड़, 18 में नौ सौ तिरासी करोड़, 19 में सोलह सौ पचासी करोड़, 20 में अठारह सौ चौरानवे करोड़ और पिछले 12 महीनों की उन्नीस सौ अड़तालीस करोड़। तो फ्रेंड यदि मैं सेल वाइज देखूं तो देखिए फ्रेंड 2009 में थी 301 करोड़ और अभी है उन्नीस सौ अड़तालीस करोड़। तो कितने टाइम होगी फ्रेंड, सिक्स टाइम से ज़्यादा होगी। तो सेल काफ़ी अच्छी बढ़ी है कंपनी की। अभी देख लेते हैं प्रॉफिट भी उतना बड़ा है कि नहीं। यदि हम प्रॉफिट देख लें चाहे अर्निंग पर शेयर, हमें डायरेक्टली पता लग जाता है। वैसे मैं डायरेक्टली अर्निंग पर शेयर पे बात करता हूँ कि हमारा एक शेयर कितना कमा रहा था पहले और अभी कितना कमा रहा है, कितनी इंक्रीज हुआ है। तो देखिए फ्रेंड, यदि मैं अर्निंग पर शेयर से बात करूँ, 2009 में कमा रहा था एक शेयर छः रुपये निन्यानवे पैसे, six point nine nine rupees, दस में चार रुपये इकतालीस पैसे, ग्यारह में दो रुपये चालीस पैसे, बारह में एक रुपये पचासी पैसे, तेरह में इकसठ पैसा, चौदह में एक रुपये पंद्रह पैसे, पंद्रह में लॉस में चली गई थी कंपनी तेरह रुपये निन्यानवे पैसे, thirteen point nine nine rupees loss में माइनस, सोलह में माइनस सात seven point one two rupees, सत्रह में तिरासी पैसे प्रॉफिट में, अठारह में चार रुपये तिरानवे पैसे, उन्नीस में इकतालीस रुपये इकसठ पैसे, बीस में तिरसठ रुपये इक्यावन पैसे और पिछले बारह महीनों का अठहत्तर रुपये उनासी पैसे। फ्रेंड्स यदि मैं 2009 से कंपेयर करूं तो देखिए 2009 में था सात रुपये कमा रही थी कंपनी अराउंड एक शेयर पे, और अभी कितना कमा रही है अठहत्तर रुपये उनासी पैसे, अराउंड इलेवन टाइम्स पहले से। बारह सालों में इसका अर्निंग पर शेयर प्रॉफिट भी कह सकते हैं बारह टाइम हो गया है। देखिए 460 करोड़ है पिछले बारह महीनों का, पहले था तेरह करोड़, तो कितने टाइम हो गया है नेट प्रॉफिट। नेट प्रॉफिट यदि इससे देखें तो तेरह करोड़ से कंपेयर करें तो और भी ज़्यादा दिखा रहा है, तेरह गुना बीस, ट्वेंटी टाइम्स से भी ज़्यादा दिखा रहा है, ट्वेंटी थर्टी टाइम दिखा रहा है, पर अर्निंग पर शेयर हमें दिखा रहा है ओनली इलेवन टाइम्स। पता नहीं फ्रेंड कैसे ये दिखा रहा है, पर हम अर्निंग पर शेयर देखते हैं, इसलिए छोड़िए बाकी नेट प्रॉफिट को। अर्निंग पर शेयर देखें तो सात रुपये से हो गया है अठहत्तर रुपये उनासी पैसे, तो इलेवन टाइम्स हो गया, तो कितना ज़्यादा बढ़ गया फ्रेंड अर्निंग पर शेयर। देखिए तो काफ़ी अच्छे रिटर्न है। और फ्रेंड यदि मैं वैसे बात करूं, वैसे 2017 तक तो इसका अर्निंग पर शेयर कुछ खास नहीं था, कम हो रहा था, पर अभी अठारह उन्नीस बीस में एकदम से बढ़ गया है, तो काफ़ी ज़्यादा जो इसका अर्निंग पर शेयर इंक्रीज हुआ है वो हुआ है पिछले तीन से चार सालों में। तो चलिए फ्रेंड अभी देखते हैं इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न और डेप्ट टू इक्विटी रेशियो। फ्रेंड हम मनी कंट्रोल ऐप पर आ गए हैं, तो देखिए प्रमोटर के पास है forty three point six nine percent, पहले थे forty one point eight nine percent सितंबर नाइनटीन में और अभी है forty three point six nine percent. तो उन्होंने अपनी होल्डिंग अराउंड टू परसेंट बढ़ा ली है। तो फ्रेंड काफ़ी अच्छा यदि प्रमोटर अपनी होल्डिंग बढ़ा ले तो। एफ आई के पास है सिक्स पॉइंट फोर परसेंट, इन्होंने भी अपनी होल्डिंग काफ़ी बढ़ा ली है फ्रेंड, वन पॉइंट सेवन फाइव से सिक्स पॉइंट फोर पे आ गए हैं। और डी आई के पास है twenty three point zero five percent, इन्होंने अपनी थोड़ी सी होल्डिंग कम कर ली है। और रिटेल ट्रेडर के पास है twenty six point eight six percent, इनके पास भी काफ़ी अच्छे शेयर हैं। तो फ्रेंड यदि बात करें प्लेज शेयर तो कोई भी नहीं है, तो रिस्क वाला फैक्टर तो यहाँ पे है नहीं। और बाकी फ्रेंड प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग बढ़ा ली है तो अच्छी बात है। अभी देख लेते हैं डेप्ट टू इक्विटी रेशो कंपनी का। तो फ्रेंड देखिए डेप्ट टू इक्विटी रेशो अभी है जीरो पॉइंट जीरो सेवन, पहले था जीरो पॉइंट फाइव फोर, अभी इन्होंने अपना डेप्ट भी कम कर लिया। यदि डेप्ट कम हुआ तो कंपनी का इंटरेस्ट कॉस्ट भी कम हो जाएगी, तो डायरेक्टली है फ्रेंड, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। अभी डेप्ट नाम मात्र ही है कंपनी पर। तो चलिए फ्रेंड जो जो पॉइंट हमने डिस्कस किए हैं उनको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। फ्रेंड जो डेप्ट वाली बात है, मैंने आपको बताया कि इंटरेस्ट कम हो गया होगा, तो हम डायरेक्टली देख भी सकते हैं। चलिए स्क्रीनर डॉट इन साइट पर ही चलते हैं, वहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि पहले इंटरेस्ट ज़्यादा लग रहा होगा और अभी कम होगा। तो चलिए स्क्रीनर डॉट इन साइट पर चलते हैं। तो देखिए फ्रेंड पिछले बारह महीनों का जो इंटरेस्ट है कॉस्ट है वो सात करोड़ है, बीस में थी इक्कीस करोड़, उन्नीस में इक्यावन करोड़, चौंसठ करोड़, अड़सठ करोड़, पहले ज़्यादा थी फ्रेंड। अभी इन्होंने डेप्ट कम कर लिया, देखिए इक्कीस से सीधा सात करोड़ पे आ गया। ये क्यों इंटरेस्ट कॉस्ट कम हुई? क्योंकि डेप्ट कम हो गया, डेप्ट कम हो गया तो इंटरेस्ट कम हो गया, तो ये कंपनी के प्रॉफिट में ही जाएगा ना डायरेक्टली। ठीक है फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड जो जो पॉइंट डिस्कस किए हैं उसको एक बार रिवाइज करते हैं। फ्रेंड देखिए कंपनी की पी रेशो है around seven only. Long term का चार्ट फ्रेंड ठीक है, वैसे पिछले एक साल में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है, पर पीछे भी ख़राब नहीं थी, ठीक ठाक थी। तो फ्रेंड इसको भी हम अच्छा ही मानते हैं। लॉन्ग टर्म का चार्ट को देख सकते हैं पाँच में से साढ़े चार। सेल ग्रोथ फ्रेंड काफ़ी अच्छी है, अराउंड सिक्स टाइम हो गई है पिछले दस से ग्यारह सालों में, तो काफ़ी अच्छी है फ्रेंड, इसको दे सकते हैं पाँच में से पाँच। प्रॉफिट अर्निंग पर शेयर काफ़ी अच्छा बढ़ा है फ्रेंड कंपनी का, इसको भी पाँच में से पाँच दे सकते हैं। डिविडेंड फ्रेंड डिविडेंड कंपनी की zero point seven seven percent ही थी ओनली, तो डिविडेंड यील्ड कम है कंपनी की, तो इसको दे सकते हैं पाँच में से तीन। प्लेज शेयर कोई भी नहीं है, पाँच में से पाँच दे सकते हैं। डेप्ट टू इक्विटी रेशो zero point zero seven रह गए, पहले जीरो पॉइंट फोर समथिंग थी, तो इसको भी पाँच में से साढ़े चार दे सकते हैं, नाम मात्र ही डेप्ट है। पॉजिटिव पॉइंट्स फ्रेंड यदि पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करें तो देखिए कंपनी की सबसे पहली बात तो पी रेशो काफ़ी ज़्यादा कम है, अच्छी काफ़ी अच्छी वैल्यूएशन पे मिल रहा है, इतनी अच्छी सी ए जी या ग्रोथ हो रही है कंपनी में, उसके अकॉर्डिंग इसकी पी रेशो तो कुछ भी नहीं है। तो फ्रेंड सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट तो मेरे को ये लगा। वो सेकंड फ्रेंड इसकी जो ए पी आई जो सप्लाई करते हैं उसकी डिमांड काफ़ी बढ़ गई है। पहले क्या होता था, मोस्टली चाइना से सप्लाई होता था, इंपोर्ट होता था वहाँ से। पर फ्रेंड अभी क्या होने लगा है, गवर्नमेंट, इंडियन गवर्नमेंट क्या कर रही है कि जो भी सामान है वो इंडिया से ही बने और इंडिया में जो यूज हो रहा है इंपोर्ट कम से कम हो। तो इसलिए फ्रेंड इस कंपनी के काफ़ी अच्छी डिमांड हो बढ़ गई है इस कंपनी के एपीआई की। इसकी वजह से फ्रेंड इनका प्रॉफिट भी कितना बढ़ा है। तो फ्रेंड ये मेनली दो पॉजिटिव पॉइंट है। थर्ड पॉइंट फ्रेंड बात करें, डेप्ट नाम मात्र ही है तो रिस्क फैक्टर नहीं है, प्लेज शेयर कोई भी नहीं है, वो भी रिस्क फैक्टर नहीं है फ्रेंड। और प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग बढ़ा ली है, वो भी एक पॉजिटिव पॉइंट है, ठीक है फ्रेंड। और तो फ्रेंड ये पांच पॉइंट काफ़ी पॉजिटिव है इस कंपनी के लिए। ये नेगेटिव पॉइंट्स की बात करें तो फ्रेंड इसकी जो प्रॉफिट है ना कंपनी का, वो काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल रहा है। देखिए बीच में काफ़ी बार लॉस में भी चली गई थी कंपनी और फिर प्रॉफिट में आ गई। तो ये मेरे को इसमें एक नेगेटिव पॉइंट लगा कि इसका जो प्रॉफिट है ना कंपनी का, वो काफ़ी वोलेटाइल रहता है। कभी पहले तीन साल पहले से बात करूं तो वहाँ पे कंपनी लॉस में थी, पर उसके बाद तो भी प्रॉफिट में ही है। तो फ्रेंड्स यदि बात करें होल्ड, सेल और बाय की, तो फ्रेंड्स यदि आपके पास शेयर है तो आप आराम से होल्ड कर सकते हैं। और फ्रेंड जिस प्राइस पे ये मिल रहा है, पहले ये 850 के अराउंड लगा के अपना ऑल टाइम हाई, तो फ्रेंड अभी मिल रहा है ओनली 550 पे, तो अराउंड 40% डिस्काउंट पे मिल रहा है फ्रेंड। और इतनी अच्छी वैल्यूएशन है और रिजल्ट भी बहुत अच्छे आ रहे हैं। तो फ्रेंड आप इसमें फ्रेश बाय भी कर सकते हैं। और फ्रेंड यदि आप इससे आपको लगे कि इसमें निकलना है, आप कैसे डिसाइड करें, तो फ्रेंड जब कंपनी के रिजल्ट बेकार आने लगे क्वार्टर के, तब आप समझ सकते हैं कि अभी कंपनी से निकल जाना अच्छा है। वैसे जब तक रिजल्ट ठीक आ रहे हैं और कोई बुरी खबर भी नहीं आ रही, तब तक मुझे नहीं लगता कि इस शेयर से एग्जिट करने की ज़रूरत है, क्योंकि पी रेशो काफ़ी कम है फ्रेंड, ओनली सेवन है। तो जिसमें ग्रैनुलर इंडिया वो भी एपीआई सप्लाई करती है, उस शेयर की बात करूं तो उसकी पी रेशो अभी फोर्टीन के अराउंड है, वो भी अच्छा शेयर है फ्रेंड। उसमें पॉजिटिव पॉइंट इससे मैं यदि बात करूं, उसका एक पॉजिटिव पॉइंट मेरे को लगता है कि वो कंपनी लॉस में कम गई है। जो कंपनी लॉस में थी पहले, वो कंपनी लॉस में कम गई है और उसके जो प्रॉफिट है वो ज़्यादा वोलेटाइल नहीं, हर साल धीरे धीरे बढ़ रहा है, एक का एकदम से बढ़ गया। ठीक है फ्रेंड, बस मेरे को उसके बारे में ये पॉजिटिव पॉइंट लगता है। बाकी यदि ओवरऑल बात करें फंडामेंटल्स की, तो ये शेयर उससे अच्छा है। Okay friend, thanks.